हाय एवरीवन, स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में आप सब लोगों का। तो आज है नया दिन और सुबह का टाइम, सुबह का सवा आठ बजे का टाइम हो चुका है और धूप बहुत अच्छी आ चुकी है, क्योंकि आजकल सवा आठ बजे ही धूप आ जाती है हमारे यहाँ और धीरे धीरे वो घटते घटते आठ पाँच आठ बजे इस तरह से चलते चलते मार्च अप्रैल तक साढ़े सात बजे तक आ जाएगी। और जैसे कि आपको दिख रहा है कि बहुत अच्छी धूप है आज, तो हम कर रहे हैं गड्ढे, क्योंकि हमें अभी लेबर मिली है तो फिर गड्ढे करके रखते हैं, क्योंकि ज़्यादा बारिश तो हुई नहीं है बट धूल सी छप गई है, तो अभी लेबर मिली भी है तो खोद के रखते हैं गड्ढे। फिर पौधे तो तब लगाएंगे जब और अच्छी सी बारिश हो जाएगी। अच्छी सी बारिश पता नहीं कब तक होगी, अगर इंतज़ार करते रहेंगे तो फिर काम नहीं हो पाएगा, इसलिए हम अपना काम करके रखेंगे। भगवान अपना काम खुद करेगा, जब भी बारिश होनी होगी तो हो जाएगी। तो चलिए फिर ले चलते हैं आपको खेत की ओर और, और बता देते हैं उनको भी कहाँ कहाँ गड्ढे करने हैं, क्योंकि मैं उसके बाद चले जाऊंगी ड्यूटी और फिर आप लोगों से मिलूंगी शाम के टाइम। और चलिए फिर ले चलते हैं आपको खेत, दिखाते हैं आपको किस तरह के गड्ढे कर रहे हैं हम लोग। जो लोग पहाड़ों में रहते हैं उन सबको तो पता ही है आजकल सर्दियों के मौसम में कितना सारा काम रहता है खेतों में, और जो प्लेन के लोग हैं उनको भी मैं बता रही हूँ आजकल हमारे बहुत ज़्यादा काम होता है। जैसे कि हम पहुंच चुके हैं यहाँ खेत में और यहाँ पे हो रहे हैं गड्ढे, और ये हम सेकंड टाइम इन खेतों में पौधे लगा रहे हैं। पहले हमने बादाम लगाए थे, वो भी ख़राब हो चुके थे और उनको फिर कट कर दिया। फिर अब दोबारा से स्टोन फ्रूट में हम लगा रहे हैं इसमें प्लम। प्लम की कई वैरायटियाँ हैं जो हम इसमें लगाएंगे, दो मैक्सिमम दो ही वैरायटियाँ लगाएंगे यहाँ पे, ज़्यादा नहीं लगाएंगे। और कुछ पौधे पहले से लगे हैं, दो तीन साल के हैं, जो कि रेड ब्यूट के लगे हैं, और अब लगाएंगे हम इसमें ब्लैक कैम्बर, क्योंकि ब्लैक कैम्बर की अच्छी मार्केट है और वो स्टोर भी रहता है फ्रूट, तो इसलिए अब हम इसमें ब्लैक कैम्बर ही लगा रहे हैं।
अच्छा पहले तो लंबा था ये तब टूट गया वाला तब हो गया छोटा।
ये नहीं टूटा, ये ऐसे ही जब से हम भी काम कर रहे हैं।
ये छोटा हो गया, टूट गया भला।
ये बन रहा है यहाँ पे दो ढाई का गड्ढा प्लम के लिए।
हाँ।
गहरी तो नमी बिल्कुल भी नहीं है, ये ऊपर ऊपर से चलो धूल जैसी छप गई है, ये ज़्यादा तो है नहीं है ना, ज़्यादा बारिश तो नहीं हुई है भाई, मुझे लगा कि अच्छी बारिश हो गई है।
ये ये ये।
चलो फिर भी काम चलाने के लिए, नहीं तो धूल उड़नी थी। गड्ढे करके रखते हैं फिर और देखते हैं बारिश फिर लगाते हैं। क्यों पहला काम यहाँ से बारीक गोबर खेत ले जाना, और ये घास जो भी ये मोटा मोटा गोबर है ये यहाँ से अब यहाँ को शिफ्ट कर रहे हैं, यहाँ को, क्योंकि यहाँ पे दो प्लम लगेंगे इधर और वहाँ पे परली साइड और यहाँ पे, इसलिए ये जगह खाली हो रही है। मैं ये काम कर रही हूँ। अच्छा, मतलब बुढ़ापा आ गया अब आपको।
जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, मैं गोबर की छटनी कर रही हूँ, जो मोटा मोटा इसमें घास है और वो मैं यहाँ से शिफ्ट कर रही हूँ और जो बारीक गोबर है वो ले जाएँगे खेत को। इस तरह से यहाँ पे लगा दूँगी और इसके ऊपर पानी डाल के फिर ये सड़ के अच्छा बन जाएगा। इस तरह से चल रहे हैं मेरे काम।
बात
जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, कोई भी काम आसान नहीं होता है। गोबर तैयार करने के लिए भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इसको अच्छे से लगाना पड़ता है, फिर इसमें पानी डालना पड़ता है और सेट करके अच्छे से रखना पड़ता है ताकि अच्छे से सड़ जाए।
नेट नूट कोई आना नहीं
अगर ऐसा ही फेंकते जाएंगे तो फिर ये वैसे ही रह जाता है, अच्छा नहीं बनती है इसकी खाद।
गोबर तो कदूं ही तैयार है होर भी जगह है।
तो इसलिए हर चीज़ के लिए थोड़ा सा समय भी देना पड़ता है और अच्छे से तरीके से भी करना पड़ता है।
तो ये फीस जा हफ्ता बाद काटता गोबर सीधी दौंदे ते मेरी ड्यूटी जा साढ़े देने ते पर कारोबार लगे। हफ्ता दस दिन बाद टाइम लगे। टाइम लगो एक काम हो मेरे कोल सारे ता मुई गए दारमदार। ते शुनी तीन ओरी गए ओरी का देखे।
तो तुम बोलना गोबर।
तीन तुस कर के चीज़।
और गोबर लगाने के बाद यहाँ पे देखिए छींटे उठा के वो जला दिए हैं। और मैथा जी यहाँ पे गप्पे मारे हैं, पीछे को वही खड़े थे। और ये काम नेक्स्ट डे का है, सेम डे नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि सुबह शाम ही करती हूँ मैं, दिन भर मुझे ड्यूटी करनी पड़ती है, इसलिए ये नेक्स्ट डे का है। टाइम और हमने बीस पौधे लगा दिए हैं क्योंकि नेपाली ने सिर्फ गड्ढे करके रखे थे, वो आठ बजे आते चार बजे भाग जाते हैं, फिर उन पे ही डिपेंड रहेंगे तो फिर हमारा काम कैसे चलेगा। इसलिए शिम निकालते हुए ठंड भी बहुत ज़्यादा हो गई है, क्या करें। ये आजकल मेरा बारिश आने के बाद भी चूना नहीं धुला है, मुझे लगा था ये धुलेगा। और यहाँ पे बनाऊंगी अभी मैं तौलिए, हमने किस तरह से किया है। ये कुछ ठीक नहीं बना, ये बाकी दिखाओ ऊपर वाले कैसे बनाए मैंने। ये आखिरी था, इसमें कुछ शेप अच्छी नहीं आई। और ये है कुछ इस तरह से तैयार किया गया है ये तौलिया, इस तरह के तौलिए बनाए जाते हैं पेड़ लगाने के बाद। मैंने भी इस बार वही किया, यूट्यूब वाला गोबर मिला के डाला, ऊपर की मिट्टी नीचे डाली। देखते हैं फिर इस तरह से करने से क्या होता है। साढ़े पाँच बजे का टाइम हो चुका है क्योंकि नेपाली चार बजे चले जाते हैं। उसके बाद हमने ये सात आठ पेड़ लगाए यहाँ पे, मेरे पीछे देख सकते हो आप, प्लम के पेड़ हैं ये।
उन पे ही डिपेंड रहेंगे तो फिर तो कहाँ हो पाएगा। इसलिए हमने खुद से भी लगाए हैं गड्ढे तो उन्होंने कर रखे थे। यहाँ पे लोग धुआँ देखने आए लोग मज़े से आग सेक रहे और मैं खेतों में हूँ। मेरा मन भी बहुत कर रहा है, अब ऐसे सोच रही हूँ कि बस अब आग सेकूँगी जाके। बल्कि प्यास लगी थी तो पानी ठंडा ही पियो ना। दो घूंट से ज़्यादा नहीं पी सकी यार। हाँ। मांगना कहाँ था, अब घर में पीती हूँ। एक गिलास पिलाएगी। चलिए फिर पानी पीती हूँ, अब गर्म पानी पी के जाऊँगी फिर घर है। क्या बोला? हाँ हिंदी लाने बोरू माटा बोरे वो। क्योंकि ठंडा पानी मुझसे पिया नहीं गया, अब यहाँ से गर्म पानी पी के जाती हूँ। ये अब मैं पीऊँगी गर्म पानी। सुबह आठ बजे का टाइम और यहाँ पे ना मैंने शाम को कपड़े धो के रखे थे, वो बाल्टी निकाल के लाती हूँ बाहर डालने को। बाल्टी कपड़े की जो रात को आठ बजे धोई है मैंने, क्योंकि दिन को बिल्कुल भी टाइम नहीं लग रहा है मुझे कितने दिनों से। तो फिर रात को ही गर्म पानी से धोने पड़े, ठंडे पानी से तो कौन ही धोता। और मेरी इतनी हालत ख़राब हो चुकी है ना आजकल, क्या बताऊँ, खेती बाड़ी का काम, ड्यूटी, ये इधर क्या टंगा है, बस ऐसे टंगे रहते हैं आजकल कपड़े। ये धोया होगा तो बाहर से फिर टंगने को अंदर कहीं नहीं है, यहीं पे ग्रिल पे टांग देते हैं। तो इनको धूप में डाल देती हूँ। फिर तो मुझे थोड़ी देर के लिए जाना था, अभी आठ बजे हैं खेत, क्योंकि गाड़ी में जाती हूँ तो फिर फिर थोड़ा टाइम बच जाता है, पैदल तो मुझे एक घंटे लगता है। चलिए फिर फटाफट से ढाल देती हूँ धूप में। मैं ना मुझे लगता है हफ्ते से ज़्यादा हो गया है पानी नहीं डाला, इनका ध्यान ही नहीं है आजकल। आजकल और ही काम में बिजी है तो फिर कपड़े टांगने के बहाने ये भी दिखे यहाँ पे, अब इनमें डालना पड़ेगा पानी। बाहरली साइड तो अंधेरा ही है बिल्कुल रात।